ये वाटसब दाइस, वेल्कम तो मैं चैनल और ये वीडियो का एक certification website पे Nokia G100 smartphone का कुछ specifications और यहाँ पे कुछ price लीक हुआ है और यह काफी interesting है क्योंकि ये phone काफी aggressive price के साथ में, काफी जबरदस्त feature के साथ में आता है तो ये phone के अंदर कोई megapixel game नहीं होगा, यानि ये phone के अंदर आपको 50 megapixel का huge camera sensor होगा लेकिन यहाँ पे आपको बहतरीन quality image and photography देखने को मिलेगा और यहाँ पे काफी बहतर video quality भी मिलने वाला है तो नोकिया smartphone पे 64 megapixel या 48 megapixel camera देना काफी socking बाली बात हुआ करता था लेकिन ये 50 megapixel camera भी Nokia यहाँ पे दे सकता है जो काफी interesting बात है और ये काफी बहतरीन camera quality भी दे सकता है तो ये phone पे Android की latest 12.0 operating system देखने को मिलेगा और ये phone पे सबसे कमाल की बात है कि यहाँ पे आपको 12.0 operating system तो मिलेगा लेकिन ये stock Android operating system होने वाला है दोस्तों ये G100 smartphone पे snapdragon का latest mid range processor मिलेगा जो इसकी user interface इसकी जो कमाल की multi-asking यहाँ पे camera performance सभी में काफी improvement लाएगा और यहाँ पे आपको काफी powerful experience मिलेगा दोस्तों Nokia G100 smartphone का सबसे कमाल की बात तो था बात है जब बात करते है phone की price की बारे में क्योंकि ये phone का जो base variant होगा ओ आपको मिलेगा 4GB RAM के साथ में 64GB internal storage और इसका price होगा approximately 17,000 के आज पास यहाँ पे आपको और भी variant मिलेगा जैसे की 6GB RAM के साथ में 64GB and 6GB RAM के साथ में 128GB internal storage और यहाँ पे 8GB RAM के साथ में भी आएगा with 128GB internal storage यहाँ पे आप अगर 6GB RAM के साथ 128GB internal storage की price की बात करे तो इसकी price हो सकता है 18,000 रुपीज के आज पास और यहाँ पे अगर 8GB RAM के साथ में 128GB storage की बात किया जाए तो इसकी price हो सकता है approximately 24,000 रुपीज के आज पास Nokia G100 सीरिज को काफी aggressive price point पे launch करने में मदद करेगा और यहाँ पे आपको इसी price range प्रंदेर बहुत सरे ऐसे features मिलेगा जो आप यह सीरीज में साहित expect भी नहीं किया होंगे तो आप चैनल को subscribe कर दीजिए और bell icon को press कर दीजिए ताकि इसकी बारे में जो भी नया update आएगा और जो भी नया news आएगा वो आपको मैं सबसे पहले inform कर पा हूँ ताकि आप इस device की बारे में सभी report और सभी news सबसे पहले जान सके तो let me know your thoughts on this and I will see you guys tomorrow, peace out